Assalamualaikum, a very good morning students. Welcome to MCPS online classes. So students, आज हम शुरू कर रहे हैं एक्सरसाइज 2.3। तो बच्चों, मैंने लास्ट क्लास में एक्सरसाइज 2.2 के क्वेश्चन नंबर 4 तक कंप्लीट करवाया था। अभी क्वेश्चन नंबर 5 और 6 मैंने नहीं करवाया है, वो वर्ड प्रॉब्लम है जिनको मैं बाद में आपको करवाऊंगी। ठीक है, आज हम शुरू करेंगे एक्सरसाइज 2.3। उसमें भी क्वेश्चन नंबर 1, 2 एंड 3, ये तीनों क्वेश्चन वर्ड प्रॉब्लम्स है, तो मैं इसको आपको बाद में वीडियो में भेजूंगी। अभी मैं आपको क्वेश्चन नंबर 4 शुरू करवा रही हूँ, वो इसलिए क्योंकि वो भी हमारा प्रॉपर्टी से रिलेटेड क्वेश्चन है, है ना, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी, जो कि हमने एक्सरसाइज 2.2 में भी की थी। हमें क्या करना है, यहाँ पर मल्टीप्लाई फाइंड करने हैं डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी को यूज़ करके। मैंने आपको पहले भी बताया था लास्ट वीडियो में कि डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी मतलब होता है नंबर को डिस्ट्रीब्यूट करना, जिसकी वजह से क्या होगा, मल्टीप्लाई करना हमारे लिए आंसर निकालना इजी हो जाएगा। ए पार्ट देखते हैं हम इसका। हमारे पास नंबर है 728 मल्टीप्लाई 101। मैंने आपको बोला था कि जो नंबर डिफ़िकल्ट होता है उसको हम एज it is लिख देते हैं और जो दूसरा नंबर होता है उसको हम डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं कि वो नंबर किन दो नंबर्स को ऐड करके बनेगा, या फिर उन नंबर्स को ज़ीरो की फॉर्म में लेते हैं। कैसे 101 कैसे बनता है, 100 में जब मैं 1 को प्लस करती हूँ, ठीक है। अब जो बाहर वाला ब्रैकेट के बाहर वाला नंबर होता है वो क्या होता है, वन वन टाइम ब्रैकेट के दोनों नंबर से मल्टीप्लाई होता है, ठीक है। कैसे कि 728 एक बार होगा मल्टीप्लाई 100 से और 728 सेकेंड टाइम मल्टीप्लाई होगा 1 से। तो मैंने लिखा है 728 मल्टीप्लाई 100, ठीक है, क्योंकि प्लस है, प्लस का साइन, 728 मल्टीप्लाई 1, इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, 728 एज it is, 100 में दो ज़ीरो हैं, यहाँ पर भी दो ज़ीरो लगा दिए, प्लस 728 को 1 से मल्टीप्लाई करेंगे तो वापस क्या आएगा, 728 ही आ जाएगा, है ना। अब इन दोनों नंबर को हम प्लस कर देंगे। मैंने आपको लास्ट क्लास में डायरेक्ट प्लस करना भी सिखाया है, अगर फिर भी आपको नहीं आया है समझ, कोई बात नहीं, आप इन नंबर को एक के नीचे एक अरेंज करिए और उनको ऐड कर सकते हैं, ठीक है। मैं डायरेक्ट करती हूँ यहाँ पर फर्स्ट डिजिट फर्स्ट डिजिट, इन दोनों को प्लस किया तो 8 का 8, सेकेंड डिजिट सेकेंड डिजिट, 2 का 2, थर्ड डिजिट है 7 और यहाँ पर है 8, 7 और 8 कितना होता है 15, 15 का 5, 1 इस पर कैरी, 2 प्लस 1 3 और 7 का 7, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा इसका आंसर। अभी हम नेक्स्ट बी पार्ट भी करते हैं इसका, देखते हैं क्या होता है इसमें। इसमें भी सेम वो का वही प्रोसेस है। 5437 मल्टीप्लाई करेंगे Five thousand four hundred thirty seven और वन थाउजेंड वन को हमने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया है थाउजेंड प्लस वन में, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, सेम वही प्रोसेस, five thousand four hundred thirty seven एक बार मल्टीप्लाई होगा थाउजेंड से, ठीक है, plus five thousand four hundred thirty seven एक बार मल्टीप्लाई होगा वन से, ठीक है। तो हम डायरेक्ट मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि ये थाउजेंड की फॉर्म में थ्री ज़ीरो है, थ्री ज़ीरो हमने लगा दिए, plus five thousand four hundred thirty seven one से मल्टीप्लाई होगा तो वापस वही नंबर आएगा। अब हमें इनको प्लस करना है, सेवन का सेवन, थ्री का थ्री, फोर का फोर, फाइव और सेवन जो होता है वो होता है twelve, two one carry, three plus four, four five, and this is the answer. अभी हम नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, that is question number five, जो कि हमारा एक्सरसाइज टू पॉइंट थ्री का लास्ट क्वेश्चन है। तो बच्चों नेक्स्ट जो क्वेश्चन नंबर फाइव है हमारा वो है स्टडी द पैटर्न. हमें ये पैटर्न को देखना है, हमें पता करना है कि इनमें नेक्स्ट जो है दो स्टेप, आगे के दो स्टेप क्या आएंगे इनके बाद। जैसे कि अगर मैं इस पैटर्न की स्टडी करती हूँ तो आप ध्यान से देखोगे तब आपको समझ आ जाएगा कि पैटर्न क्या चल रहा है। सबसे पहले मैंने क्या किया, वन मल्टीप्लाई एट, वन को एट से मल्टीप्लाई किया और वन को ही उसमें वापस प्लस कर दिया, तो मेरा आंसर मुझे क्या मिल रहा है, नाइन मिल रहा है। अब नेक्स्ट स्टेप जो है ना उसको ध्यान से देखिएगा। अब मैंने वन के पास में क्या लिख दिया है नेक्स्ट स्टेप में, टू, ठीक है, काउंटिंग चलेगी, आप देखिएगा कि काउंटिंग चलेगी। यहाँ पे पहले मैंने वन लिया, नेक्स्ट टाइम मैं वन के पास मैंने टू लिख दिया, एट को मल्टीप्लाई किया, एट से ही बार बार मल्टीप्लाई हो रहा है, और इस बार जिस नंबर की मैंने काउंटिंग लिखी है वही नंबर इसमें ऐड करना है। वन के बाद क्या आता है टू, मैंने टू को ऐड कर दिया, तो यहाँ पर मेरा नंबर क्या आ जाएगा नाइन्टी एट, नाइन से जस्ट एक नंबर कम, ठीक है, ये कम आ गया। अब नेक्स्ट जो है हमारा one then two then three, तो वन टू थ्री, इस बार मैंने थ्री लिखा है तो मल्टीप्लाई फिर से एट से किया है और थ्री ही प्लस करूँगी। अगर थ्री लिख रही हूँ मैं, थ्री का पैटर्न ले रही हूँ तो थ्री ही ऐड करूँगी, तो इस बार फिर एक और नंबर कम हो जाएगा, एक डिजिट और कम हो जाएगी। नाइन, नाइन से पहले आता है एट, नाइन एट हो गया। थर्ड वाले में नाइन एट और उससे पहले आता है सेवन, तो सेवन हो गया। अब मैंने one two three four, four लिया है, यहाँ पर भी फोर को ही प्लस किया है, एक नंबर और कम हो गया इस बार, सेवन से पहले जो आता है वो लिखा है सिक्स। फिर इस बार मैंने यहाँ पे फाइव लिया है, फाइव को ही प्लस किया है, तो यहाँ पर भी आया है सिक्स से पहले एक नंबर फाइव। इसके नेक्स्ट टू पैटर्न हमको खुद को बनाने हैं। कैसे लिखेंगे देखो, one two three four five, अगले पैटर्न में क्या जाएगा, फाइव के बाद जो आता है सिक्स, तो इस बार हम लिख देंगे one two three four five six multiply eight तो एज इट इज़ है क्योंकि एट सबसे मल्टीप्लाई हो रहा है, ठीक है, प्लस क्योंकि यहाँ मैंने सिक्स लिया है, यहाँ पर भी मैं सिक्स को प्लस करूँगी, तो हमारा नया पैटर्न जो है वो क्या बनेगा, nine eight seven six five. यहाँ तक तो सेम एज इट इज़, एक और नंबर बढ़ जाएगा जो फाइव से जस्ट पहले आता है। कौन सा आता है फाइव से जस्ट पहले? फोर। तो इस बार मैंने यहाँ पर फोर लिख दिया। इसके जस्ट बाद one two three four five six, मतलब इस बार क्या आएगा सेवन, तो one two three four five six seven multiply eight plus seven ही करूँगी यहाँ पे मैं, क्यों? क्योंकि यहाँ पर भी काउंटिंग चल रही है one two three four five six seven. तो इस बार नेक्स्ट आ जाएगा nine eight seven six five four, four से जस्ट पहले थ्री, ये थ्री यहाँ पर आएगा। तो इस तरीके से हमें पैटर्न को स्टडी करना है, कौन सी डिजिट्स बढ़ रही है, कौन सी कम हो रही है, काउंटिंग चल रही है या नंबर्स कम हो रहे हैं, और हमें उनको पैटर्न को अच्छे से स्टडी करके हमें उनको कंप्लीट करना है। तो बच्चों आज ये चैप्टर नंबर टू आपका कंप्लीट होता है। इनके असाइनमेंट जो भी मैं आपको देती हूँ आप वो कंप्लीट करिएगा। मैं आंसर की भी आपको दूंगी साथ में, आप उनसे अपने आंसर्स को क्रॉस चेक करिएगा। जहाँ पर भी गलती होती है आप उसको सही करिएगा और चैप्टर टू अपनी नोटबुक में कंप्लीट करिएगा। नेक्स्ट क्लास में हम चैप्टर थ्री स्टार्ट करेंगे। तब तक के लिए keep practice, stay home, stay safe. Thank you.